बहुत पैसा आपने कमाया होगा, बहुत रुतबा कमाया होगा, कोई याद नहीं रखता है। दुनिया में किसी बड़े आदमी का नाम नहीं आता है कि उनकी 500 इंडस्ट्री थी, उनकी उसमें बड़ी फैक्ट्री थी, उनका हीरे का, कहीं पढ़ा आपने इतिहास में? इतिहास में धारा के विपरीत जाके जो खड़े होते हैं उन्हीं का नाम आता है। धारा के विपरीत खड़ा होना बहुत मुश्किल था, लेकिन आज बहुत आसान है। मुंबई जैसे शहर में रात के 9 बजे करोड़पति लोग इसमें बैठे होंगे, बहुत काम उनके पास होंगे, लेकिन दुनिया भर में जो लोग बातें कह रहे हैं, सौरभ भाई जो बात कह रहे हैं, उस दिल ने उनके मन में कहीं कोई आग पैदा कर दी है, इसीलिए वो यहां बैठे हुए हैं। यहां से आपको ना कोई टिकट मिलने वाली है, ना यहां से कोई आपको पद मिलने वाला है, ना कोई नया कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है। लेकिन आप सब कुछ जानना और जीना चाहते हैं। ये भूख आपको दिल्ली से अपने अपने घरों से उठा के लाई है। नीना जी साढ़े तीन घंटे का सफर करके आई हैं, जितनी देर में मैं दिल्ली पहुंच जाता हूं। कोई बात जरूर है, इस लॉ को जलाए रखिए। ये समय कम है, लड़ाई बहुत है। अपने बीच में फैले हुए कंफ्यूजन को दूर करिए। अपने बच्चों के साथ बैठिए जो जिनको मार्केट में कंफ्यूज कर दिया गया है। अपने बच्चों को सच बताइए। बहुत कम समय है, मैं जानता हूं कितना कम समय है। हर दिन चैलेंज है सरकार के अस्तित्व के ऊपर, अंतर्राष्ट्रीय ताकतें लगी हुई हैं। एक घटना को गार्डियन कैसे लिखता है, वॉशिंगटन पोस्ट कैसे लिख रहा है, बीबीसी कैसे लिख रहा है और अल जजीरा कैसे लिख रहा है। सब लोग मिल गए हैं। सबकी कोशिश है कि 2020 का जो भारत है, जो अपने इतिहास की तरफ लौट रहा है, जब पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी के अंदर वर्ल्ड जीडीपी में आपका 33% का कंट्रीब्यूशन था, अगर आप उधर लौटे तो पड़ोसियों की दुकान बंद होगी, उनकी भी जो है वो काका आजकल एमएलए बने घूम रहे हैं मोदी के पीछे पीछे, चुनाव जीतने के लिए यहां आए थे कि गुजरातियों से कुछ रिक्वेस्ट कर दो कि मुझे वोट दे दें। तो ये ताकत जो है, ये आपकी ताकत है कि दुनिया का सबसे बड़ा ओहदेदार जिसके वहां लाइन लगाई जाती थी कि कौन मिलेगा, वो आपके प्रधानमंत्री के पीछे पीछे एक एमएलए के कैंडिडेट की तरह घूम रहा है। इस सच्चाई को समझिए। वो गुजरात देखने नहीं आया था, उसको मालूम है कि वहां पे नैया डूब रही है और यही है जो अपने भी जितवाएगा और मुझे भी जितवा देगा। गुजराती यही कमाल नहीं करते, वहां भी करते हैं।
इसलिए इस बात को सोचिए। प्रवीण मेहता जी, आप अकेले हैं, आपके साथ ही आज क्यों नहीं आए बहुत सारे? ये प्रवीण मेहता जी भी हैं, ये विपुल शाह भी जी हैं। मैं इन सब के नाम इसलिए लेता हूं, मैं इस, मुझे इस बॉम्बे में कोई नहीं जानता था तीन साल पहले, और क्यों जानेगा, मैं कुछ था नहीं। लेकिन प्रवीण मेहता से लेकर के पंकज भाई, विपुल भाई, इन्होंने एक प्रोग्राम कराया और उस प्रोग्राम में एक तस्वीर विपुल भाई, वो सौरभ भाई मेरे पास भेजी इन्होंने। मैं घंटों उस तस्वीर को देखता था और ये सोचता था कि ये दिन मुझे देखना था क्या, ये मेरे जीवन में ये दिन हो सकता है। हम लोग बड़े छोटे परिवारों से आए हैं, हमारा कोई बड़ा ऐसा परिवार नहीं है कि जिसकी हम चर्चा करें, और बड़े ख्वाब थे हमारे मन में। इन्होंने एक मुझे फोटो भेजा कि जहां ये प्रोग्राम कर रहे थे उसके बाहर एक बोर्ड लगा हुआ था और उस बोर्ड में मेरी एक तस्वीर लगी हुई और नीचे लिखा है हाउसफुल। मैंने कहा ऐसा तो हमने अपनी जिंदगी में जब घर से छुप के पिक्चर देखने जाते थे तभी लिखा देखा था यार, ये हम भी कहीं हाउसफुल हो सकते हैं, ये मैं सोच ही नहीं सकता था। तो उस मुंबई में जहां इतने बड़े-बड़े लोगों ने प्रोग्राम किए, और जब दिल्ली यहां आया बॉम्बे, तो विपुल शाह जी ने कमाल का काम किया। इन्होंने बड़े-बड़े कटआउट लगा दिए। मैं मुंबई में अपना कटआउट देख के सोचने लगा, यार ऐसा कैसे हो सकता है, ये मुमकिन है क्या? और आज ऐसा इन्होंने माहौल कर दिया है कि मेरे जाने से पहले ये कटआउट लगवा देते हैं और शांति प्रिय धर्म के लोग परेशान हो जाते हैं। इसलिए जगह-जगह वो अपना काम करते हैं, लेकिन आपकी तादाद, आपकी गिनती और देश भर में जो एक राष्ट्र को लेकर के चिंता है, इसलिए वो कहीं वहां नहीं पहुंच पाते जहां वो पहुंचने की कोशिश में करते हैं। मैं सिर्फ आपसे फिर आखिरी बार यही विनती करूंगा कि आप सबको बिना किसी छोटा बड़ा ऊंच नीच के राष्ट्र के लिए आप खुद क्या कर सकते हैं, और यह कहना बंद कर दीजिए मोदी पॉपुलेशन पे बिल कब लाएगा, नसबंदी कब करेगा, ये कब करे। वो जो कर रहा है उससे ज्यादा स्पीड से कोई देश का प्रधानमंत्री नहीं कर सकता, क्योंकि हम प्रधानमंत्री को समझते हैं कि उसके पास ताकत है, वो सब मिनटों में कर देगा। एक हजार साल की गंदगी है और अंदर से चैलेंज है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, ईरान और, अ, चाइना से चैलेंज नहीं है भारत को। जब भारत की आर्मी के चीफ ने यह कहा कि दो फ्रंट कि चिंता मत करो, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के जो पार्टी का लीडर है लोकसभा में, उसने कहा कि हमारे दो फ्रंट पहले से खुले हुए हैं, क्या हम इन दो फ्रंट का मुकाबला एक साथ कर सकते हैं? चीफ ऑफ आर्मी ने जवाब दिया, उन्होंने किसी रेफरेंस में इनडायरेक्टली जवाब दिया, उन्होंने कहा भारत के जो दो फ्रंट हैं, ईस्टर्न बॉर्डर और वेस्टर्न बॉर्डर पर, इसकी चिंता भारत को नहीं करनी चाहिए, भारत की आर्मी कैपेबल है। मैंने उसके बाद में इस नैरेटिव को कहा, भारत का एक तीसरा फ्रंट है जिसकी ज्यादा चिंता करनी चाहिए। यह तीसरा फ्रंट भारत के समाज में घुल मिल के बैठा हुआ है, जो कहता है हम भाई भाई हैं। अभी भी आपको भाई भाई का फर्क नहीं पता चल पा रहा। भाई तो पाकिस्तान कराची में रहता है, ये भाईचारा, भाई का पता चल गया, चारा का पता चल गया। ये गंगा जमुना तहजीब ये कहां मिलती है? हम सदियों से साथ रह रहे हैं, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कहां पे रह रहे थे। इस नैरेटिव से बाहर आइए, अपने होने का एहसास कीजिए। इसलिए मैंने कहा कि सनातन के लोगों को कभी हथियार उठाने की जरूरत ही नहीं है। आपने तो दो भेजे हैं, तब अल्लाह से यकीन हट गया है। आप तय करें, हमारे निजी स्वार्थ कुछ भी हो, हमारी आपसी अनबन कितनी भी हो, लेकिन हम दिल्ली पे उसी को बिठाएंगे जो पांच हजार साल पुरानी सभ्यता और सनातन राष्ट्र को बचाने के लिए काम करेगा। उसकी जात क्या है, उसकी पार्टी क्या है, वो क्या खाता है, वो क्या पीता है, ये हमारा एजेंडा नहीं है। ये बहुत खुशी की बात है कि वो जो करता है खुलेआम करता है, ऐलान करके करता है। और उसके ऐलान करने से कुछ लोगों को लगता है कि हमारी पांच वक्त की अजान अल्लाह नहीं सुन रहा, लेकिन इसकी एक वक्त का ऐलान अल्लाह ही सुन रहा है। जो कौमें, जो समाज अपनी पहचान पे शर्माते हैं, अपने विचारों पे शर्माते हैं, अपने पूर्वजों पे शर्माते हैं, अपने शास्त्रों पे शर्माते हैं, वो समाज जिंदा रहने लायक नहीं होता। मैं और आप तो बहुत छोटी चीज हैं, इवन कुछ भी नहीं है। आपका पहला देश का, दुनिया का प्रधानमंत्री है जो अपने होने पे शर्माता नहीं है, जो है उसके ऊपर पूरे गर्व से कहता है मैं यही हूं।
हम तो जरा सा तिलक लगा लेते हैं तो रहमान भाई के घर जाने से पहले पहुंच लेते हैं। रहमान भाई को तिलक लगा देखेंगे तो उनको लगेगा यार ये कैसे ऐसा हो सकता है, ये तो बड़ा लिबरल हिंदू था। आपको लिबरल दिखने की शौक है। आपके प्रधानमंत्री ने पहला चुनाव जीता, विदेश की यात्रा की, दो मुल्कों का दौरा किया। ये सिंबॉलिक है, ये देश समझ नहीं पाया। मैं उसको उसी रास्ते से देखता हूं, उसी एजेंडे से देखता हूं। पहला उसका दौरा भूटान का था, दूसरा नेपाल का था, श्रीलंका का था, पाकिस्तान का। अखंड भारत में जो खंडित हुआ है उसको देख करके आ गया है कहां कहां है, सबका उसने सर्वे करा है। लोग समझ रहे हों कि वो बिरयानी खाने गया है। और नेपाल के उस मंदिर में छह घंटे पूजा की। ये बात मैं किसी एंगल से नहीं कहना चाहता, मैं ये कहना चाहता हूं कि भारत का प्रधानमंत्री।